अगर आपने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर दिया है और refund का इंतजार कर रहे हैं तो ये खबर आपके काम की साबित हो सकती है। आईटीआर फाइलिंग की डेडलाइन खत्म होने के बाद लोग ज्यादातर अब refund का इंतजार कर रहे हैं। कुछ लोगों को उनके refund मिल भी गए हैं, लेकिन बहुत से लोग अभी भी refund के इंतजार में हैं। आमतौर पर refund मिलने में 10 दिन का समय लगता है, लेकिन इस बार कई लोगों को महीना भर से ज्यादा का समय हो गया है और उन्हें refund नहीं मिला है। ऐसे में आइए जानते हैं कि कैसे चलता है refund का प्रोसेस और किसे मिलता है सबसे पहले refund. नमस्कार, मेरा नाम है रिया शर्मा और आप देख रहे हैं TV9 digital. Refund को लेकर हाल ही में निर्मला सीतारमन ने भी एक बड़ी बात कही थी। उन्होंने कहा था कि पिछले 10 सालों में इनकम टैक्स refund process होने का वक्त तेजी से कम हो गया है। पिछले ही हफ्ते निर्मला सीतारमन ने संसद में ये कहा था कि 2013-14 में इनकम टैक्स रिटर्न को प्रोसेस करके refund जारी करने में औसतन 93 दिन का वक्त लगता था। वहीं अगर अभी की बात करें तो साल 2023-24 में औसतन 10 दिन में लोगों को उनका refund मिल रहा है। यहाँ एक बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या फिर refund सिर्फ 10 दिन में प्रोसेस हो जाता है? आयकर विभाग की वेबसाइट की माने तो उस पर यह लिखा गया है कि refund आने में 4-5 हफ्ते लगते हैं। और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने भी ये साफ किया है कि हर आईटीआर 10 दिन में प्रोसेस नहीं होता है। आईटीआर को प्रोसेस होने में औसतन 10 दिन का समय लगता है और किसी आईटीआर फॉर्म में जितनी ज्यादा कठिनाइयां होंगी उसे प्रोसेस करने में भी उतना ही ज्यादा समय लगेगा। आईटीआर 1 की तुलना में आईटीआर 2 ज्यादा मुश्किल है और आईटीआर 2 की तुलना में आईटीआर 3 में ज्यादा दिक्कतें होंगी। ऐसे में परेशानियों के हिसाब से आईटीआर प्रोसेसिंग टाइम बढ़ता चला जाएगा। इनकम टैक्स के पूर्व चीफ कमिश्नर रामकृष्ण श्रीनिवासन के मुताबिक सबसे पहले आईटीआर 1 के refund process किए जाते हैं, उसके बाद नंबर आता है आईटीआर 2 का और फिर आईटीआर 3 का। यानी जैसे जैसे आईटीआर फॉर्म कठिन बनता जाता है उसी तरह refund को भी प्रोसेस किया जाता है। हालांकि अगर आपने आईटीआर आखिरी तारीख पर या उसके बहुत पास आने पर भरा है तो आपको refund मिलने में थोड़ी देर हो सकती है। आईटीआर 2 और आईटीआर 3 के refund जिनमें कोई डिफेक्ट या दिक्कत ना हो, आपको वो मिलने में कुछ महीनों तक का वक्त लग सकता है। बहरहाल आपका इस जानकारी पर क्या कुछ कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ TV9 digital पर।